Welcome viewers, Raj kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे North Indian veg thali, जो कि थर्टी मिनट में बन करके तैयार हो जाती है। अब हम एक ग्रेवी बनाएँगे, जिससे कि हम दोनों सब्ज़ियाँ aloo gobhi और matar paneer की तैयार करेंगे। अब मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में अच्छी तरह गर्म हो जाने पर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल के अच्छी तरह गर्म हो जाने पर मैंने यहाँ खड़े मसाले, जिसमें कि दो तेज़ पत्ता, पाँच छः लौंग, दो इलायची और सात आठ काली मिर्च और एक चम्मच जीरा लिया है, जिसको अच्छी तरह से तड़कने दिया है। जब ये अच्छी तरह से तड़क जाएँ तो मैंने यहाँ बीस से पच्चीस काजू लिए हैं और उनको भी डाल दिया है, क्योंकि काजू से सब्ज़ी की ग्रेवी रिच हो जाती है। आप अब ऐसे डालें, अगर ना हो तो आप इसकी कर सकते हैं। अब इसमें पाँच छः हरी मिर्च और एक बड़ा अदरक का टुकड़ा काट करके डाल दिया है और इन्हें अच्छी तरह से भून लेंगे। मैंने यहाँ छः टमाटर मीडियम साइज़ के लिए हैं, जिनको अच्छी तरह से काट, धो करके काट लिया है और इन्हें अब हम फुल फ्लेम पर एक मिनट तक भूनेंगे। जब ये अच्छी तरह से भुन जाएँ तो हम एक गिलास पानी लेंगे और इसको डाल देंगे और इन्हें गैस पर पकने के लिए छोड़ देंगे। इन्हें ढक कर के आप चार से पाँच मिनट के लिए पकने दें। जब ये अच्छी तरह से पक जाएँ तो आप चेक करके देख लें, टमाटर वैसे गल जाते हैं। जब आपका ये पक जाएँ तो आप इस गैस को ऑफ़ कर दें और इसमें जो तेज़ पत्ता डाले थे उनको निकाल दें और मिश्रण को ठंडा हो जाने दें। जब ये आपका पेस्ट बिल्कुल ठंडा हो जाए तो आप इसे मिक्सी जार में डाल करके पीस लें। आपका पेस्ट तैयार है। अब इससे हम दोनों सब्ज़ियाँ आसानी से तैयार कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई को अच्छी तरह गर्म हो जाने पर उसमें दो बड़े चमचा ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे। तब तक हम अपने तीन मीडियम साइज़ के आलू और ढाई सौ ग्राम गोभी को काट लेंगे और उसको तेल गर्म हो जाए तो उसमें अच्छी तरह से, जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसमें इन दोनों सब्जियों डाल देंगे। आलू और गोभी को मैंने मिक्स डाल दिया है और इनको पकने तक पकाएँगे। अब जब ये 80 से 90 परसेंट तक कुक हो जाएँ, इनको बीच बीच में चलाते रहें, क्योंकि अगर ये लग जाएँगे इसलिए आप इन्हें चलाते रहें। जब ये अच्छी तरह से पक जाएँ, आप चेक करके देखें, अगर कलची से हल्का कट रहा है, इन्हें 80 से 90 परसेंट तक ही कुक करें और इन्हें निकाल लें। इनको किसी नैपकिन पेपर या जाली पर निकाल लें, जिसके अंदर जो एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। अब कढ़ाई को लें। कढ़ाई को अच्छी तरह गर्म हो जाने पर उसमें एक चम्मच तेल डालें। अब और उसमें आधा चम्मच जीरा डालें और अब ग्रेवी जो हमने बनाई थी उसके तीन हिस्से कर लें, जिसके में से एक हिस्सा यानी कि मतलब तीन कप है तो आप इसमें एक कप इसमें डाल दें और मसाले को अच्छी तरह भुनने दें। इस पेस्ट से हम हम सूखी सब्ज़ी यानी कि आलू गोभी की सब्ज़ी बनाएँगे और इस मिश्रण को अच्छी तरह से भुनने दें। जब आपका पेस्ट अच्छी तरह से भुन जाए, क्योंकि मसाला अच्छी तरह भुन जाता है तो सब्ज़ी का स्वाद बढ़ जाता है। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल करके अच्छी तरह से पकाएँ, क्योंकि मसाले को भी अच्छी तरह से भुनने दें। जब ये मसाले भी इनका कच्चापन दूर हो जाए, तब आप इसमें जो आलू गोभी हमने लिए थे उनको डाल दें और उन्हें अच्छी तरह से इस पेस्ट में मिला दें। अब इसमें एक चम्मच नमक डालें। आप नमक कम ज़्यादा अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हैं और इस सब्ज़ी को अच्छी तरह से इस पेस्ट में कोट कर दें और दो से तीन मिनट अच्छी तरह से पकने दें। गैस को मीडियम फ्लेम पर कर दें, क्योंकि हमने ये 80 से 90 परसेंट तक तो कुक कर ही ली थी। ये दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से कुक हो जाएँगे। अब आप इसमें हरे धनिए से गार्निश कर डाल दें और हरे धनिए से डाल करके आपकी सब्ज़ी तैयार, आलू गोभी की सब्ज़ी तैयार है। आप इसे एक तरफ रख दें। अब हम दूसरी सब्ज़ी, रसीली सब्ज़ी यानी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाएँगे, matar paneer की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अब आप इसे एक बार बना करके ज़रूर देखना। अब इसके लिए हम कढ़ाई को गर्म होने देंगे। कढ़ाई में हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जब जीरा अच्छी तरह से तड़क जाएगा तो हमने जो पेस्ट बनाया था वहाँ हमने एक कप पेस्ट प्रयोग किया था। हम यहाँ दो कप पेस्ट डालेंगे क्योंकि हमारी ये ग्रेवी वाली सब्ज़ी है, इसलिए हम यहाँ दो कप पेस्ट को अच्छी तरह से भुनने देंगे। जब ये पेस्ट अच्छी तरह से पक जाए, यानी कि अपना ऑयल रिलीज़ करने लगे, चारों ओर से ऑयल रिलीज होने लगे और मसाले से खुशबू आने लगे, तो आपका मसाला भुन करके तैयार हो गया है। अब इसमें आप आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर मिलाएँ और इन्हें अच्छी तरह से पकने दें। अच्छी तरह से जब ये पक जाएं तब इसमें एक चम्मच देगी मिर्च पाउडर मिला दें, जिससे कि सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें आप एक छोटी कटोरी मटर मिला दें। यहाँ मैंने डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम पनीर लिया है। अब उसको भी मिला दें और यहाँ एक कटोरी यानी छोटी कटोरी या एक कप मैंने मखाने लिए हैं, वो डाल दें और इनको सभी को अच्छी तरह से मिला दें। अब इसमें एक चम्मच नमक मिला दें। नमक आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ कसूरी मेथी को डाला है, जिसको मैंने भून लिया है और मसल दिया है, जिससे कि इसमें खुशबू बहुत अच्छी आएगी। एक चम, बड़ा चम्मच कसूरी मेथी काफ़ी रहती है। अब दो चम्मच मलाई को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और उसको भी इस सब्जी में मिला दें। अब सब्जी को मुश्किल से दो से तीन मिनट तक पकाएं।
आपकी matar paneer की सब्ज़ी तैयार है। इसमें हरा धनिया डाल दें। आपकी दोनों सब्ज़ी aloo gobhi और matar paneer की सब्ज़ी तैयार है। अब हम बनाएँगे बूंदी का रायता। बूंदी का रायता बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप दही लिया है, जिसमें कि मैंने आधा कप पानी मिला लिया है और अच्छी तरह से इसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक और भुना हुआ जीरा एक चम्मच और एक चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दी है, जिससे कि इसका खट्टापन भी उसमें हरा धनिया डाल दिया है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल दें और बूंदी, एक बड़ा चम्मच बूंदी मिला दी है और इस सबको अच्छी तरह से मिला दिया है। अब आपका बूंदी का रायता भी तैयार है। आप बूंदी के रायते को, बूंदी को फूलने में दस से पंद्रह मिनट का समय लगेगा, इन्हें एक तरफ रख दें, आपका बूंदी का रायता तैयार है। अब मैंने यहाँ कचौड़ियाँ बनाएँगे। कचौड़ियों के लिए मैंने यहाँ आलू लिए हैं। मैंने यहाँ छः से सात आलू लिए हैं। आलूओं को अच्छी तरह उबले हुए आलू लें। आलूओं में एक चम्मच एक चम्मच नमक डालें, एक चौथाई चम्मच हींग डालें, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच भुना जीरा डाल करके, हरा धनिया डाल करके, हरा धनिया व हरी मिर्च मिला दें और सभी को मिला करके इसकी पिट्ठी बना लें। इनको सबको अच्छी तरह से मैश कर दें, इसमें एक भी गुठली ना रहे, आपकी पिट्ठी तैयार है। अब इसको एक तरफ रख दें। अब एक परात में दो कप मैंने गेहूँ का आटा लिया है और उसमें एक चम्मच नमक मिला दिया है और इसे अब पानी की सहायता से अच्छी तरह से गूंथ लेंगे। ये हम पूड़ी के लिए आटा तैयार कर रहे हैं। पूड़ी का आटा टाइट लगता है, इसलिए पूड़ी को आटा जितना टाइट होगा आपका घी उतना ही कम, पूड़ी ऑयली कम बनेगी, इसलिए आप आटे को अच्छी तरह से टाइट गूंद लें। टाइट डो की पूड़ियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। आप इसे अच्छी तरह से मसल मसल के आटे को तैयार कर लें। आटे को अच्छी तरह से मसल के चिकना कर लें और आपको आपका आटा तैयार हो जाएगा। व्यूअर्स, आपको अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। अब इसी तरह से आटे को मसल मसल आप मसल मसल के आटे को तैयार कर लें। व्यूअर्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब आपका पूड़ियों का आटा तैयार है। अब हम परात में एक कप आटा लेंगे, गेहूँ का आटा लेंगे और उसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और दो चम्मच देसी घी डालेंगे, क्योंकि देसी घी डालने से कचौड़ी खस्ता बनती है। ये कचौड़ी का आटा है और ये नरम लगता है, इसलिए पहले जो हमने मोयन डाला है उसको अच्छी तरह से इसमें आटे में मिला लेंगे। अब इसमें पानी की सहायता से इसे गूँथेंगे।
यह आटा नरम गूँथेगा, इसलिए इसे आराम से गूँथें, क्योंकि कचौड़ियाँ नरम आटे की बनती हैं, इसलिए आटे को इसे गूँथ लें। आपका आटा इसको भी अच्छी तरह से मसल के चिकना कर लें। आपके दोनों आटे पूड़ी और कचौड़ी के आटे दोनों बन करके तैयार हैं। अब इन आटों से को मसल करके तैयार करके चिकने हो जाते हैं तो अच्छी बनती हैं। आप इन्हें एक तरफ रख दें। अब आपके दोनों आटे तैयार हो चुके हैं। अब इनसे हम पूड़ी और कचौड़ी दोनों बनाएंगे। कचौड़ी के लिए मैंने यहाँ लोई तोड़ ली है और इनकी आप पूड़ियाँ बेल लें। अब आटे को लेकर के जैसे मैं पूड़ियाँ बेल रही हूँ, आप इस तरीके से पूड़ियाँ बेल लें। पूड़ियाँ ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। और कचौड़ी के लिए आप आटे को थोड़ा सा बे, बेलें। जब आपका आटा पूड़ी थोड़ी सी बेल जाए, अब उस पर एक चम्मच आलू की पिट्ठी लें और उसे सेंटर में रख करके चारों तरफ से लोई को मेरी तरह बंद करें। और जब यह आपकी लोई बन जाए तब आप इसे हल्के हाथों से अच्छी तरह से हल्के हाथों से ही बेलें। अगर आप टाइट हाथों से बेलेंगे तो आपकी कचौड़ी फट जाएंगी और उसमें ऑयल को फुल फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें हम पूड़ियों को सुनहरा होने तक तल लेंगे। पूड़ियों को दोनों तरफ से आराम से तल लें। पूड़ियों को व्यूअर्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक का बटन क्लिक करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहें। अब पूड़ियाँ सेकने पर उन्हें निकाल लेंगे और जो हमने कचौड़ियाँ बनाई थी उन्हें डाल देंगे। आप फ्लेम लो कर लें और फ्लेम लो पर ही इन्हें सेकें। एक मिनट के बाद मीडियम फ्लेम को मीडियम कर लें, क्योंकि पूड़ियाँ अगर आप फुल तेज़ तेल गरम तेल में डालेंगे तो वो अंदर से कच्ची रह जाएंगी, इसलिए इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही तलें और धीरे धीरे इन्हें सुनहरा होने तक तल लें। अब पापड़ लें, पापड़ को चिमटे की सहायता से दोनों तरफ से सेक लें। आपके पापड़ तैयार हैं। अब इन्हें थाली में लगा करके सर्व करें। थोड़ा सा सलाद काट लें, टमाटर खरबूजे का। Thanks for watching. आपकी थाली तैयार है, एंजॉय करें।